अम्रोहा जन्पत के गज्रोला थाना शेत्री की गाउ मुहम्दाबाद के मदरसे में उसपक दह्षत का मोहल हो गया जब अग्याद बदमाश ने बच्चे के गले पर धारदार हतियार से हमला कर घायर कल दिया जिसमें बच्चा बुरी तरह से जक्मी हो गया आनन पानन में मोके प्रपहुंची ग्रामी वो मदरसे के कुछ उलेमाओं ने बच्चे को हस्पताल में भरती करवाया जहां से उसे प्रात्मी कुप चार के बाद हालत गंभीर होने पर हायर सेंटर के लिए मेरट रैपर कर दिया गया है मामले की सूशना पाकर मोके प्रपहुंची पुलिस अधिक्षक विपिन टान्डा, एसपी अजे परताप सिंग, शेता अधिकारी मोनिका यादव ने फॉरेंसिक टीम के एक्सपर्ट लोगों के साथ मामले की जाच परताल शुरू की जानकारी के अनुसार बच्चे का नाम अधनान खान है और वो मुहमदाबाद गाउं के मदरसे में पढ़ाई करता था लेकिन उसके उपर हमला क्यों और किस ने किया है यह अभी तक नहीं पता लग पाया है पिल्हाल पुलिसेस पूरे मामले में मुकदमा दर्च मामले की कारवाई में जोटी हुई है यह गजरूला धाना के अंतरकत महमदाबाद गाउं में रात को एक बच्चे के गले में धारदार हथियार से किसी ने हमला किया है four वनी है उसको एलाज है तो मेरे ट्रेफर किया गया है जहां ensuring the operation होगा है बताया जा रहा है कि अप्रेशन सपल रहा है और ठीक हो रहा है अच्छा कहां कर रहने बदा बच्चा इसी गजरॉला थाना का ही लिसरी काउं है वहां का रहने वाला था और यहीं रह के प्रहाई करता था मदरसे में रह के प्रहाई करता था उसी उम्र दस साल की राज घराना एंड जोती गाडन आज जे बीटी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर आड़ सब्सक्राइब करें घंणे वाल